बीस चौबीस का आगाज हो चुका है और आज प्रधानमंत्री मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम का आगाज भी कर चुके हैं और संबोधन भी कर रहे हैं। हमारे साथ यूपी में आ, मंत्री दानिश आजाद जी मौजूद हैं। सर, आ, बूथ बहुत मजबूत, चौबीस की क्या तैयारी?
देखिए, 2024 में निश्चित तौर पे पूरे देश का माहौल देख के स्पष्ट साफ ये संदेश मिल रहा है कि 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जनता के विश्वास के बल पे, जनता के आशीर्वाद के बल पे ऐतिहासिक जीत हासिल करेंगे और देश की गरिमा बढ़ाने की जो उन्होंने एक यात्रा शुरू की है, एक मुहिम शुरू की है, उसमें और आगे वो बढ़ेंगे। जिस तरीके से आज पूरे देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ईमानदारी से देश का मान सम्मान पूरे विश्व के पटल पर बढ़ाने का काम किया है, देश के गरीबों के लिए, देश के पिछड़ों के लिए, दलित समाज के लिए, पासमानदा समाज के उत्थान के लिए उन्होंने काम किया है। आज सभी जाति धर्म मजहब के लोगों को हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नीति पे और नियत पे पूरा भरोसा है और 24 के चुनाव इसी भरोसे के बल पे हम लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी।
कांग्रेस कह रही है कि बूथ में उतरने की मजबूरी बना दी है विपक्ष ने।
देखिए, कांग्रेस पार्टी हो, Samajwadi party हो, बसपा हो, तमाम जो विपक्षी दल है परेशान है। वो परेशान किस लिए है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ईमानदारी से गरीबों के लिए, पिछड़ों के लिए, दलित समाज के लिए, पासमानदा समाज के तरक्की के लिए काम किया है। आज ये समाज हमारी सरकार की नीतियों से लाभ लेके विकास की नई ऊंचाइयों को छू रहा है और इस बात से विपक्ष परेशान है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, हमारी डबल इंजन की सरकार UTTAR PRADESH में हमारे मुख्यमंत्री yogi adityanath जी, इन्होंने एक मुहिम छेड़ी है जनता के विकास के लिए और अपनी इस मुहिम में पूरी ईमानदारी से हमारे मुख्यमंत्री जी, हमारे प्रधानमंत्री जी काम कर रहे हैं।
मेरा अगला सवाल, Samajwadi party सीधे तौर पर आरोप लगा रही है कि bjp ने बूथ को लूटा है और लोकतंत्र की हत्या कर रही है जानबूझकर।
देखिए, Samajwadi party आज निराश है, हताश है और इसलिए निराश हताश है क्योंकि जिस जनता को गुमराह करके हमेशा वो सत्ता की सुख हासिल करते थे, वही जनता ने आज Samajwadi party को नकार दिया है और Samajwadi party को ये बता दिया है कि विकास की बात ही अब चलेगी, जनता के भलाई की बात ही चलेगी। इस बात से Samajwadi party निराश है और इस तरीके का आरोप लगा रही है।
एक मेरा अंतिम सवाल कि आ, समाजवादी की पार्टी के पीडीए के बाद कांग्रेस भी दलित और मुस्लिम गठजोड़ ला रही है और bsp भी, मुस्लिम ही सबके निशाने पर क्यों?
देखिए, मुस्लिम समाज को हमेशा कांग्रेस ने, सपा ने, बसपा ने वोट बैंक की तरह इस्तेमाल किया। हमेशा मुस्लिम समाज को गुमराह करके उनका वोट लिया, सत्ता में आके उसी मुस्लिम समाज को दरकिनार कर दिया। लेकिन आज हमारी मोदी सरकार, योगी सरकार ने सही मायनों में मुसलमानों के डेवलपमेंट के लिए जो काम किया वो अभूतपूर्व है और इस बात से विपक्षी परेशान है, इसलिए इस तरह के बयान दे रहे हैं। लेकिन जनता, हमारा मुस्लिम समाज आज मोदी सरकार, योगी सरकार के साथ है।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आपने सुना दानिश आजाद जी को, उनका साफ तौर पे कहना है कि मुस्लिमों को केवल और केवल वोट बैंक के तरीके इस्तेमाल किया है, लेकिन असल हक bjp ने उन्हें दिया है। कैमरा पर्सन आशीष यादव के साथ संजय चौहान, Bharat Samachar, लखनऊ।